हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आविष्कार एवं यंत्र के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, यह भौतिक विज्ञान का एक most important topic है, जिससे एक या दो क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में, एक या दो क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में दोस्तों पूछ लिया जाता है, जो अग्रगामी आने वाले exam NTPC, group D, SSC, UPSSSC सभी एग्जामों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन है कि पायरोमीटर किसे मापने में प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। पायरोमीटर किसे मापने में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, उच्च तापमान। तो पायरोमीटर से उच्च तापमान को मापते हैं दोस्तों। इसके अलावा आप याद रखिएगा कि वायुदाब को मापने के लिए किस यंत्र का यूज किया जाता है? तो वायुदाब को मापने के लिए बैरोमीटर का यूज किया जाता है। भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए स्केल रिएक्टर का यूज किया जाता है। आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। दोस्तों इन सब प्रश्नों को भी साथ में आप याद रखिएगा, ये सब प्रश्न भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सापेक्ष आर्द्रता किससे मापी जाती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। सापेक्ष आर्द्रता किससे मापी जाती है? इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, सापेक्ष आर्द्रता को हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। दोस्तों इसका राइट आंसर बी होगा। इसके अलावा आप दोस्तों याद रखिएगा हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर से घनत्व को, जल के घनत्व को मापा जाता है। लैक्टोमीटर से दोस्तों याद रखिएगा दूध के घनत्व को मापा जाता है, जबकि पोटेंशियोमीटर, पोटेंशियोमीटर से विभवांतर को मापा जाता है। दोस्तों इतने सब प्रश्नों को आप याद रखिएगा, क्योंकि ये सब जितने भी प्रश्न हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर बताइए। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा सी, थर्मोस्टेट का मुख्य कार्य होता है समान तापमान बनाए रखना। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, मैनोमीटर के द्वारा किस की माप की जाती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो मैनोमीटर के द्वारा गैसों का दाब को मापा जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप दो यंत्र को याद रख सकते हैं। पहला यंत्र है मैनोमीटर। मैनोमीटर के द्वारा गैसों का दाब मापा जाता है, जबकि एक बैरोमीटर दोस्तों याद रखिएगा, बैरोमीटर एक दोस्तों याद रखिएगा बैरोमीटर, बैरोमीटर के द्वारा वायु के दाब को मापा जाता है, इसको याद रखिएगा। जबकि मैनोमीटर के द्वारा दोस्तों गैसों का दाब मापा जाता है। इन दोनों प्रश्नों को आप याद रखिएगा दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्वेश्चन चार का राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वायु की आर्द्रता मापने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? दोस्तों आप बस याद रखिएगा, जहाँ सब जहाँ पे शब्द आर्द्रता दिया हो क्वेश्चन में तो उसको हमेशा हाइग्रोमीटर से मापते हैं। यहाँ पे हाइड्रोमीटर के द्वारा घनत्व को मापा जाता है, मैनोमीटर के द्वारा गैसों के दाब को मापा जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तड़ित चालक के आविष्कारक कौन है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तड़ित चालक के आविष्कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा बेंजामिन फ्रैंकलिन। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो टेलीविज़न का आविष्कारक जे एल बेयर्ड है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। तो जे एल बेयर्ड ने टेलीविज़न का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। इन सब प्रश्नों को आप ध्यान से देखिए और जिसका आंसर आपको पता हो उसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो इसका राइट आंसर बताइए। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर होगा बी रंटजन। रंटजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, परमाणु बम का विकास किसने किया था? परमाणु बम का विकास किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा बी जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने परमाणु बम का आविष्कार किया था। तो इसका राइट आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ए, वाटरमैन ने फाउंटेन पेन का आविष्कार किया था। तो इसका राइट आंसर हो ए होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। इन सब प्रश्नों को आप ध्यान से पढ़ें और इन्हें याद रखें, क्योंकि इस ये ऐसे most important topic है कि जिससे प्रत्येक एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? तो माइक्रोफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था। तो इसका राइट आंसर सी होगा, ग्राहम बेल ने माइक्रोफोन का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। स्कूटर के आविष्कारक कौन है? इसका राइट आंसर दोस्तों, स्कूटर का आविष्कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ए, ब्राडशॉ ने स्कूटर का आविष्कार किया था। तो ब्राडशॉ, इसको याद रखिएगा दोस्तों कि ब्राडशॉ ने स्कूटर का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन तेरह, कार्बोरेटर का उपयोग होता है। देखिए दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये एसएससी रेलवे में पूछा जा चुका है क्वेश्चन। कार्बोरेटर का उपयोग एसएससी या जेई या कोई भी एग्जाम, इसमें ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, इसको याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, कार्बोरेटर का उपयोग कहाँ पे होता है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, पेट्रोल को शुद्ध करने में कार्बोरेटर का उपयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाला उपकरण को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर होगा सी, एक्टियोमीटर। एक्टियोमीटर से सूर्य की किरणों की तीव्रता को मापा जाता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ध्वनि की तीव्रता की मापने वाला यंत्र कौन सा है? ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? यह भी दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा डी, ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर से ध्वनि की तीव्रता को मापा जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फेडोमीटर का उपयोग किसे मापने में प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा सी, समुद्र की गहराई को मापने के लिए फेडोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा सी। अगले प्रश्न को चलते हैं।
बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? यह भी question very very important question है दोस्तों। यह भी क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में कई बार पूछ लिया गया है, तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, थॉमस अल्वा एडिसन ने बिजली बिजली के बल्ब का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? डीजल के इंजन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा ए, डीजल इंजन का आविष्कार रुडोल्फ ने किया था। तो रुडोल्फ ने डीजल इंजन का आविष्कार किया था, इसका राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, अल्फ्रेड नोबल ने किसका आविष्कार किया? अल्फ्रेड नोबल ने किसका आविष्कार किया? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो अल्फ्रेड नोबल ने डायनामाइट का आविष्कार किया, तो इसका राइट आंसर होगा सी, डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबल ने किया है, इसका राइट आंसर सी होगा। अगला प्रश्न, वर्षों सॉरी वर्षा की अम्लता किसके द्वारा मापी जाती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। वर्षा की अम्लता किसके द्वारा मापी जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा डी, पीएच मीटर। देखिए दोस्तों, इसको पीएच मीटर इस तरह भी लिखा जाता है, पीएच मीटर। तो इसको याद रखिएगा, वर्षा की अम्लता को पीएच मीटर के द्वारा मापा जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा डी। और दोस्तों यहाँ पे अगला, और यहाँ पे दोस्तों ये भी प्रश्न याद रखिएगा, बैरोमीटर, अमीटर, हाइड्रोमीटर। देखिए बैरोमीटर के द्वारा आपको हम बता चुके हैं कि वायु के दाब को मापा जाता है, जबकि हाइड्रोमीटर से घनत्व को मापा जाता है, एमीटर से करंट को मापा जाता है। इन सब प्रश्नों को याद रखिएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। अगला प्रश्न है, बैटरी का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ए, बैटरी का आविष्कार वोल्टा ने किया था। तो वोल्टा एक वैज्ञानिक का नाम है, इन्होंने बैटरी का आविष्कार किया था। तो वोल्टा ने बैटरी का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न, मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? इसका राइट आंसर बताइए। तो मोबाइल फ़ोन का आविष्कार मार्टिन कूपर ने किया था, तो इसका राइट आंसर बी होगा। मार्टिन कूपर ने मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा बी, फ़ारेनहाइट ने पारद थर्मामीटर का आविष्कार किया था। इसका राइट आंसर बी। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए। सेफ्टी रेजर का आविष्कार जिलेट ने किया था, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अब इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जैसे जिलेट गार्ड जाते हैं लेने तो उसमें जो दाढ़ी बनती है सेफ्टी रेजर ही होता है, तो उसको जिलेट से याद कर सकते हैं। जिलेट एक वैज्ञानिक का नाम है, तो जिलेट ने सेफ्टी रेजर का आविष्कार किया था। इसका राइट आंसर सी। अगला प्रश्न, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा बी, ब्रिकवेट ने हेलीकॉप्टर का आविष्कार किया था। अगले प्रश्न को चलते हैं। अगला प्रश्न है, किसका उपयोग ऊंचाई नापने के लिए किया जाता है? ऊंचाई नापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है दोस्तों? इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा सी, अल्टीमीटर। अल्टीमीटर का यूज ऊंचाई मापने में किया जाता है और समुद्र की गहराई मापने के लिए फैदोमीटर का यूज किया जाता है। और याद रखिएगा बैरोमीटर के बैरोमीटर के बारे में याद रखिएगा दोस्तों। बैरोमीटर से वायु के दाब को मापा जाता है, जो कि समुद्र की गहराई फैदोमीटर के द्वारा मापा जाता है। एक हाइड्रोमीटर है, हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो हाइड्रोमीटर के द्वारा समुद्र सॉरी घनत्व को मापा जाता है, हाइग्रोमीटर के द्वारा वायु की आर्द्रता को मापा जाता है। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। अगला प्रश्न है, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा बैरोमीटर। अगला प्रश्न, विद्युत धारा को मापने वाले यंत्र का नाम बताइए। विद्युत धारा को किस यंत्र से मापा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा बी। अगला प्रश्न, झूठ का पता लगाने वाला कौन सा यंत्र है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। झूठ का पता लगाने वाला कौन सा यंत्र है? तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा सी, पॉलीग्राफ। पायरोमीटर से टेम्परेचर को मापा जाता है और सिस्मोग्राफ से भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। अगले प्रश्न को चलते हैं, जो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, वायु की गति को किसके द्वारा मापी जाती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। वायु की गति को किसके द्वारा मापी जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, वायु की गति को एनेमोमीटर के द्वारा मापा जाता है। एनेमोमीटर एक ऐसा उपयंत्र जिसके द्वारा वायु की गति को मापा जाता है, जबकि बैरोमीटर और हाइड्रोमीटर आपको हम बता चुके हैं। बैरोमीटर के द्वारा वायु के दाब को मापा जाता है, जबकि हाइड्रोमीटर के द्वारा घनत्व को मापा जाता है। दोस्तों, यहाँ पे आपके तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.